दोस्तों, जिस घर में आप रह रहे हैं उसमें आपकी अनुमति के बिना कोई लगातार ताका झांकी करे तो यह जानकर आपको कैसा लगेगा। ऐसा ही अभी इंडिया एंड जापान दोनों जगह हुआ, जब चाइना के स्पाई सैटेलाइट ने बिहार में Patna और जापान में ओसाका शहर की जासूसी की थी एंड हम इंडिया वालों को कुछ भी पता नहीं चल पाया। चलो पहले डिटेल्स में न्यूज़ देखते हैं। चाइनीज वैज्ञानिकों ने दरअसल खुद ही कहा है कि हमारी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से लैस satellite Qimingxing one AI satellite ने बिहार में Patna और जापान में ओसाका शहर की निगरानी का टास्क असाइन कर लिया है। कितना अजीब है दोस्तों, चाइना इंडिया में दिल्ली, मुंबई, अरुणाचल प्रदेश जैसे जगहों को छोड़कर बिहार में Patna की निगरानी कर रहा है, वो भी लगातार 24 घंटों से। तो एक्चुअली आप सभी को पता होगा 2020 में galwan valley में इंडिया china क्लैश हुए थे, जिसमें शामिल Indian army mainly Bihar regiment से थे एंड Bihar Regiment का हेडक्वार्टर Patna में है। वहीं जापान के ओसाका शहर की जासूसी में चीन का कहना है, हम इंडो पैसिफिक रीजन में अमेरिका जापान की एक्टिविटी को ट्रैक कर रहे थे। चीनी वैज्ञानिकों का दावा है कि हमारी सैटेलाइट एआई ऑपरेटेड है और इसे किसी ह्यूमन से ऐसा करने का कमांड नहीं मिला था और इस ऑपरेशन को हमने सक्सेसफुली अचीव किया। आप सबने Chinese spy baloon के अमेरिका में घुसने की खबर तो देखी ही होगी। इसके अलावा ऐसे बैलून्स हमारे Andaman Nicobar, Bay of Bengal and Tibet में भी देखी जा चुकी है। बेसिकली तिब्बत चाइना का हिस्सा है, लेकिन वहां से इंडिया की निगरानी की जाती है। सो, किसी कंट्री के विरोध नहीं करने से चाइना का मन बढ़ रहा है धीरे धीरे। वैसे तो हम पाकिस्तान या अदर कंट्रीज पर बढ़ चढ़कर रिस्पॉन्स देते हैं, बट जो हमारी एक्चुअल थ्रेट है इस पर हमारी सरकार क्या रिस्पॉन्स देती है वो देखना बड़ा दिलचस्प होगा, क्योंकि इंडियन आर्मी के रेजिमेंट का हेडक्वार्टर और उसमें जासूसी करना, इससे तो यह साबित हो गया कि 2020 में galwaan clash में इंडिया चाइना पर भारी पड़ा था। लेकिन इस जासूसी से हमारे Bihar Regiment के बहादुरों की एक्टिविटी, स्ट्रांगनेस एंड वीकनेस का भी तो पता चाइना को लग सकता है। खैर, आपकी क्या राय है कमेंट में जरूर लिखें। Thank you.